ये opposition यूनिटी की जब बात चल रही थी तो दो साल पहले शरद पवार जी थोड़ा godfather kind of a role में थे, क्योंकि वो इतने सीनियर थे, सक्रिय थे politics में, लेकिन अब उनके स्वास्थ्य के कारण वो थोड़ा बैक सीट ले रहे हैं। सुप्रिया सुले को भेजा उन्होंने। तो अगर एनसीपी इस opposition यूनिटी का हिस्सा बनती भी है तो not really a leadership role, वो लालू यादव ने ले लिया, वो ममता ने ले लिया, शरद पवार जी अब बैक सीट में आ गए हैं, तो उनका एनसीपी का क्या वजूद है उस यूनिटी में?
नहीं, आप शायद शरद पवार जी को जानते नहीं है। और देखिए, he has health reasons but is fit. ऐसी शरद पवार जी आज भी घूमते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि at his age is politically totally alert. देश के उन पॉलिटिशियंस में उनका शुमार होता है कि जो राजनीति को सिरे से जानते हैं, आज भी होता है। इसलिए हाँ, ये वो ज़रूर चाहते हैं कि जैसे सारी फैमिली पार्टीज़ में होता है कि एक लीगेसी अपनी ट्रांसफ़र होनी चाहिए, तो उस लीगेसी को ट्रांसफ़र करने के लिए उन्होंने सुप्रिया जी को आगे किया। देखिए, अगर वो बैक सीट में जाना चाहते ना, तो सुप्रिया जी को अध्यक्ष बनाते हैं, प्रदेश का बनाते, देश का बनाते। उन्होंने कार्याध्यक्ष बनाया है, ऐसी कोई पोस्ट ही नहीं है। उनके साथ साथ प्रफुल्ल जी को भी बनाया है। तो ये एक प्रोसेस उन्होंने शुरू किया लीगेसी ट्रांसफ़र करने की। बाकी नेता पवार साहब ही है, ड्राइविंग सीट में पवार साहब ही है, opposition यूनिटी को ड्राइव करने वाले पवार साहब ही है, opposition को साथ में लाने वाले पवार साहब ही है, और सारी opposition पार्टीज जो एक दूसरे का मुंह भी नहीं देख सकती, ऐसे लोगों को भी एक दूसरे के सामने बैठाने की जो एक क्षमता है वो पवार साहब में।